सबसे पहले स्वागत है आप सभी को आपके परने स्पेले यूटूप चैनल पे आज इस वीडियो में बिहार वोट के अक्षा दस वी के स्टोइन्टों के लिए साइन्स में फिजिक्स का कुछ सब्जेक्टिव कुछन बनाने वाला हूं जो की आने वाले एक्जाम के बहुत ही लावदायक सावित होने वाला है इसी परकार से मैं सभी सब्जेक्ट का अब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव अप्लोड करता रहता हूं तो यदि आप इस चैनल पर नहीं है और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरा सला है कि आप इस चैनल को सब बहुत ही लाब दक्स सावित होने वाला है इसलिए जिस तरह से मैं बता रहा हूं उस तरह से आप लोग उसका अपने कॉपी पे नोट डाउन करिएगा ठीक है तो देखिए आप लोगों के बीच पहला कोस्टन है बास्तवीक तथा अभासी परतिवीम में अंतर असपश्ट क बास्तवीक परतिवीम में पहला पॉइंट लिखेंगे किसी बिंदू से आने वाली परकास की किरने प्रावरतन के बाद जिस बिंदू पर मिलती है वह बिंदू पहले बिंदू का अभासी परतिवीम होता है तो दोनों का डिपरिंशन अपनों को सेम मिलता होगा और इसमें क्या होता है कि मिल जाती है ठीक है बिंदू पर मिल जाती है लेकि इसमें मिलती हुई परतीत परती है मतलब मालूम परता है कि मिल रहा है लेकिन इसमें मिल जाती है ठीक है दोनों का डिपरिंशन सेम है के वह आपनों को यह कन्फूजन जो हो क्रियेट होगा तो उसे आप ऐसे याद रखेंगे कि इसमें मिल जाती है इसमें मिलती हुई मालूम परती है इसके बाद दूसरा पॉइंट बास्तविक परतिविम का यह किर्णों के बास्तविक रूप से कटने पर नहीं उन्हें पीछे पढ़ाने पर ही वहां मिलते हैं जहां वो किरन बनता है परतिवीम बनता है तो आप लोग इसको याद रखेंगे दोनों को याद रखेंगे कि ये किर्णों के बास्तविक रूप को कटने के बाद बनता है लेकिन ये इसको लाइन किचेंगे लाइन के जो आगे बढ़ाएंगे उसके बाद जो मिलेगा वहाँ परतीपीम बनता है इसके बाद तिसरा point बास्तविक परतीपीम को आप इस प्रकार से लिखेंगे यह स्नदयाब सीधा होता है चौथा point है इसपरदे पर प्राप्त किया जा सकता है जब कि आपासी परतीपीम को परदे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता है तो इस परकार से पहले question का answer आप लोग लिख सकते हैं इसके बाद दूसरा question आप लोग के बीच है बहुत अच्छा question है उत्तर lens को अभी सारी lens क्यों कहा जाता है उत्तर lens को उत्तर लेंस लिया गया है उत्तर लेंस लिया गया है और यह जो है परकास की किरने है सभी जो है किरने है ठीक है जब उत्तर लेंस पर परती है तो क्या होता कि लेंस के अपवर्तन होता है यह तो प्रावर्तित हो गया और यह अपवर्तित लेंस से जब निकलती है तो सभी कि क्या होता है कि एक बिंदू पर जा करके मिल जाती है ठीक है तो एक बिंदू पर मिल जाती है तो वो क्या कौन सा हो गया तो यह आप लोगों का उत्ता लेंस हो गया ठीक है तो इसको उत्ता लेंस को अभी सारी लेंस भी कहा जाता है इसलिए तो असवाश्ट उत्ता लेंस समा लेंस को अभी सारी लेंस क्यों कहा जाता है ठीक है तो आप लोग इस फिकर के माध्यम से भी जान सकते हैं फिकर आप लोग लिखिएगा कि परकास की कीरने जब उत्ता लेंस पर परती है तो सभी कीरने क्या हो जाता है आपस में अपवर्तित होने के बाद आपस में मिल जाती है तो ऐसे लिखना है ठीक है इसके बाद तीसरा कोश्चन है स्वच्छ अकास का रंग नीला क्यों दिखाए देता है तो आप लोग स्वच्छ अकास नीला परतीत होता है इसका अंसर आप पुछ पर इस परकास से लिख सकते हैं बहुत संदर कोश्चन है इसके बाद चौथा कोश्चन है परती रोधों का सन्यूजन क्या है यह कितने परकार के होते हैं तो आप लोग विधूत धारा पढ़े होंगे चौथा सब्सक्राइब तो इसमें आप लोगों को बताया होगा कि जब परती रोधों को एक सात जोर कर परिपत तयार किया जाता है परती रोधों का सामुग हुई करन कहलाता है यह दो परकार के होते हैं पहले तो स्रेनिक करम सन्योजन दूसरा पार्सव करम सन्योजन तो स्रेनिक करम सन्योजन का फिगर कुछ इस परकार से रहता है आप लोगों को जो भी लिखना है R बड़ाबर R1 पलस R2 पलस R3 पलस R4 डॉट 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 तो इस परकार जो रहेगा तो यह सिरेनी करम सन्योजन होता है तो इसमें आप लोग इस figure को याद रखेंगे इसके बाद दूसरा जो होता है वो पार्सव करम सन्योजन होता है तो इसमें जो होता है R जो सभी रहता है वो एक के बटे में रहता है ठेक है तो एक के बट्टे में रहता है जैसे यहां पर 1 by R बड़ाबर 1 by R 1 पलस 1 by R 2 पलस 1 by R 3 पलस 1 by R 4 डॉट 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 तो इस परकार से जो रहेगा तो आप लोग समझ जाएंगे कि यह पारसव करम सन्योजन है तो इसका figure कुछ इस परकार से रहेगा ठेक है देख सकते हैं यह पारसव करम में हैं तो ऐसे है तो आप लोग को यह पारसव करम हो जाएगा और समानतर रहेगा जो सीधा लाइन है देख सकते हैं यह जो यहां पर सन्योजित कर रहा है वो सीधा लाइन है ठेक है तो आप इस इसको लिख सकते हैं पांचमा question है किसी विधूध परिपत में लगूपथन कब होता है देखिए यह important question है किसी विधूध परिपत में लगूपथन कब होता है इसका उत्तर बहुत आसान है और लिखने में भी मज़ा आएगा जब विधूध तनमय तार अतवार जो धनात्मक तार होता है तथा उदासिन तार अथवारिनात्मक तार दोनों सीधे संपर्क में आते हैं ठेक है एक दिखिए नेगेटिव पॉइंट वला एक पुजेटिव पॉइंट और एक नेगेटिव पॉइंट वला तार दोनों जो है वो सीधे संपर्क में आते हैं तो वो अती भार होता है ऐसी परिस्थिति में किसी परिपत में विदू धारा आक्सिमात बहुत अधीक हो जाती है जब यह दोनों मिलेगी न तो क्या हो जाता है कि एक निगेटीव पॉइंट एक पोजिटीव पॉइंट जब एक दोनों एक साथ अचानक से मिलेगा तो एक परवल धारा उत् है जिसे अति भारन होता है ठीक है ऐसी परसीति में क्या हो बिधु धारा का जो मान होता है होने वाला मान जो होता है वो बहुत ही जादा हो जाता है इस कारण लगू पधन करते हैं ज्शिकों लास्ट कुस्चन जो की इंधन क्यों समझा जाता है बहुत ही important question है क्योंकि हम लोग जो cylinder यूज करते हैं वो LPG रहता है तो यहीं question है कि LPG का पूरा नाम लिखे तथा इसके घटक बताएं इसे एक अच्छा इंधन क्यों कहा जाता है या समझा जाता है तो इस question का आंसर कुछ इस पर क्या लिख सकते हैं कि LPG का पूरा नाम लिक्क्यूफाइड पेट्रोलियम गैस है कि इसे संचेव में LPG लिखा जाता है यह नॉर्मल ब्यूटेन तथा आइसो ब्यूटेन का निर्म मिस्रन है यह जो LPG है वो नॉर्मल ब्यूटेन और आइसो ब्यूटेन का मिस्रन है LPG एक उत्तम इंधन के रूप में उप्योगी है क्योंकि पहला में LPG का कैलोरी मान 55 किलो जूल पर गराम से अधिक है दूसरा यह गैस धुआ रहित जौला के साथ जलती है जो हम लोग गैस सिलिंडर यूज करते हैं जो LPG का गैस रहता है वो उसमें धुआ नहीं होता है तो मुप्त रहता है क्योंकि इसमें कोई विसेली गैस उत्पन नहीं होती है अर्थात इससे बायू पर दूसरा नहीं ह अबसिस नहीं रहेगा जैसे लकड़ी जलाते हैं तो उसमें क्या कोई ला रहेगा लेगिन LPG गैस जलाने के बाद आपको कोई वी अबसिस नहीं रहेगा ठीक है तो अता यह एक स्वक्ष घरेलू इंदन है चौता पॉइंट आप लिखेंगे यह उसमा उत्पन करने का खर मैंने फिजिक्स का कुल छे सब्जेक्टिव कोईशन बताए हैं जो कि आप लोग कौपी पे नोटन किये होंगे मुझे उमीद है अब अगले वीडियो में मैं केमेस्ट्री का कुछ इंपोर्टेंट सब्जेक्टिव कोईशन लेकर आऊंगा इसके बाद अब्जेक्टिव तो अपलोड होता ही रहता है सब्जेक्टिव भी मैं अपलोड करते रहूंगा तो जानकारी अच्छा लगा वीडियो को लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद जय हिंद जय भारत